मैं राजेश कुमार रोशन, कटिहार बिहार से। ये मेरी वाइफ रेशम कुमारी। पहले हम लोग बहुत नॉर्मल ज़िंदगी जीते थे। कुछ दिन पहले इनके गर्दनों में कुछ दर्द हुआ। मैं अपने नज़दीकी डॉक्टर को दिखाया। डॉक्टर साहब को दिखाने के दरमियान में लगभग एक से डेढ़ महीने मैंने डॉक्टर साहब को अच्छी तरह से गया, ट्रीटमेंट करवाया, जिसके ट्रीटमेंट के दरमियान ही बहुत ज़्यादा परेशानी होने लगी। तो डॉक्टर साहब ने एम आर आई लिखे, बोले कि एम आर आई जाके सिलीगुड़ी में कराना है। सिलीगुड़ी में मैंने जब एम आर आई करवाया, वहाँ से आकर के डॉक्टर साहब को मैंने जब एम आर आई दिखाया, तो एम आर आई दिखाने के दौरान में डॉक्टर साहब बोले कि इनका ऑपरेशन होगा, इनको जो है रीढ़ की हड्डी के अंदर में टॉन्सिल हो गए हैं, जिनका इलाज यहाँ नहीं है, यहाँ इलाज है तो बहुत महंगा है, आप जो है दिल्ली चले जाइए। दिल्ली ट्रांसफ़र किए हुए थे। मैंने इसका दो तीन दिन चक्कर लगवाया। बहुत परेशानी होने के बाद जब टाइम दिया डॉक्टर साहब ने, डॉक्टर साहब से मिले, उनसे जब बात हुई तो उन्होंने बताया कि इनका इलाज हो जाएगा, ऑपरेशन हो जाएगा, मतलब इनको जो है समय लगेगा। कोरोना के दरमियान में अभी जो है लगभग दो से तीन महीने वेट करना होगा, उसके बाद आपका हो पाएगा। तो मैंने देखा कि मेरा पेशेंट बहुत सीरियस होते जा रहा था। तब मैंने अगल बगल से पता करवाया कि यहाँ कोई प्राइवेट हॉस्पिटल ढंग का हो, तो मैंने ऑपरेशन कराने के विषय में सोचा। जब मैंने अगल बगल में पता कराया, दिल्ली में दिल्ली में हॉस्पिटल है, वहाँ भी गया। वहाँ गया तो वहाँ का कुछ चार्ज ज़्यादा लगा हमको। तो मैंने और पता किया तो गुड़गांव नारायणा हॉस्पिटल के बारे में मुझे पता चला। जब मैंने यहाँ आया तो एडमिशन काउंटर में मुलाकात हुई, तो वहाँ पूछा कि मैंने न्यूरोलॉजिस्ट से मिलना है, तो वहाँ बताया कि neurologist specialist doctor Harnarayan Singh हैं, उनसे मिले।
रेशम कुमारी जी हमारे पास आए थे। इनको चलने में काफ़ी दिनों से बहुत दिक्कत हो रहा था, पैरों में भारीपन लग रहा था, सुनपन आता जा रहा था, हाथ इनके बिल्कुल ठीक थे। दिल्ली के कई अस्पतालों में रेशम कुमारी जी गए, जहाँ पे इनका एक एम आर आई हुआ और रीढ़ की हड्डी में, सातवीं हड्डी में गर्दन के पास में जो spinal cord होती है उस पर दबाव देती हुई एक रसौली देखी गई। जब हमने इन्हें देखा तो हमने बताया कि इस तरह की रसौली से इस तरह के सिम्टम्स आने काफ़ी कॉमन है और इसका ऑपरेशन के अलावा कोई चारा नहीं है।
देखने में ये जो रसौली थी ये कैंसर जैसी नहीं लग रही थी जो हमने इनको बताया। ये काफ़ी डरे हुए थे इस बारे में, क्योंकि अमूमन बहुत सारी मिसकंसेप्शंस रहते हैं कि कैसे ऑपरेशन होगा, रीढ़ की हड्डी के ऑपरेशन, spinal cord के ऑपरेशन ख़राब हो जाते हैं, ये आम भावना है लोगों में। और जब हमने बताया कि इस तरह के ऑपरेशन आजकल काफ़ी सफल हो गए हैं, आजकल टेक्नोलॉजी बहुत बेहतर हो गई है और इस तरह के ऑपरेशन काफ़ी अच्छे से और जल्दी तरीके से रिकवरी हो जाती है, तो ये काफ़ी माने हमारी बात और इन्होंने ऑपरेशन कराया। ऑपरेशन में करीबन दो से तीन घंटा लगा, अच्छे से ऑपरेशन हो गया। ऑपरेशन के अगले दिन से ही इनको थोड़ा बेहतर फील होने लगा। दो से तीन दिन ये अस्पताल में रुके, जिस जिसमें जिस वक्त इनका डिस्चार्ज हुआ उस वक्त ये थोड़ा चलने लग गए थे, तो इनमें थोड़ा सा कॉन्फिडेंस वापस आया। जो रसौली थी वो एक तरह का tumour है जिसको न्यूरोफाइब्रोमा कहते हैं, जो नसों से शुरू होता है और ये कैंसर नहीं रहता है। तो वो रसौली जैसे बाहर आ गई है, तो अब इनका आगे का जीवन नॉर्मल रहेगा। इस तरह की ऑपरेशन से हम ये देख सकते हैं कि इस तरह के ऑपरेशन काफ़ी सेफ़ हैं, काफ़ी अच्छे से हो जाते हैं, रिकवरी में भी दिक्कत नहीं आता और आगे की लाइफ काफ़ी अच्छे से बीत सकती है। तो इसलिए लोगों को सामने आना चाहिए, अगर कोई दिक्कत हो रही है डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए और ऑपरेशन से घबराना नहीं चाहिए इस तरह के।
ऑपरेशन होने के दरमियान में मैंने कुछ देर वेट किया, लगभग तीन से चार घंटा ऑपरेशन में लगा। मैंने बाहर वेट किया, उसके बाद भर्ती हुए, दो तीन दिन हॉस्पिटल के अंदर रहे। उसके बाद डॉक्टर साहब ने छुट्टी की। छुट्टी करने के द, बहुत ही अच्छा रिजल्ट हमको मिला, जिनके कारण मेरी वाइफ अच्छी तरह चलने लगी।
तो रेशम जी, जब आप हमारे पास आए थे तो आपको क्या क्या दिक्कतें थी?
हम चल नहीं पा रहे थे ठीक से, मेरा पैर ही नहीं उठ रहा था, कमर भी नहीं चल रहा था, दर्द हो रहा था हाथ में थोड़ा।
तो ये कितने दिनों से आप ऐसे दिक्कत में थे?
एक महीना से। पहले तो हम बिल्कुल ठीक ठाक थे सर,
तो ये धीरे धीरे बढ़ती जा रही थी दिक्कत?
बढ़ते जा रहे थे जी।
तो आपको किसने बताया कि ऑपरेशन की ज़रूरत है?
बिहार के ही थे सर, लेकिन वो दिल्ली दिल्ली में ही रहते हैं, उसी से पता चला कि वहाँ सर है डॉक्टर बढ़िया, इसलिए चले जाइए वहीं पे।
तो ऑपरेशन से आपको डर लग रहा था?
जी सर, बहुत डर लग रहा था।
ऐसा क्यों था कि आपको डर लग रहा है?
हमको डर यही लग रहा था कि हमको ये नहीं लग रहा था कि हम ठीक हो जाएंगे।
अच्छा, तो फिर आपका ऑपरेशन हुआ।
इसके
आपको ऑपरेशन के कितनों दिनों के बाद में आपको थोड़ा सा बेहतर लगने लगा?
एक ही दिन में सर।
ऑपरेशन के अगले दिन ही आपको थोड़ा बेहतर लगने लगा।
जी।
पैरों में भारीपन जल्दी ठीक हुआ या कोई और तकलीफ़?
नहीं, तकलीफ़ तो नहीं हुआ सर।
ज़्यादा दर्द तो नहीं हुआ ऑपरेशन में?
नहीं नहीं सर।
अभी आपको करीबन एक हफ़्ता हो गया है ऑपरेशन को, तो आपको कैसा लग रहा है चलते हुए?
जी। अभी तो आधा से अधिक हम ठीक है सर, पहले से मतलब बहुत अच्छा है।
जी।
मैं नारायणा स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल के सभी मेंबरों को तहे दिल से धन्यवाद करता हूं कि मेरे पत्नी की बहुत अच्छी तरह देखभाल हुई और इलाज इनका संपन्न हुआ। सारे डॉक्टर्स भी अच्छे थे और मैं स्पेशलिस्ट जो डॉक्टर Harnarayan Singh हैं उसको तहे दिल से प्रणाम करता हूं।